Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, current affairs and development issues का नेक्स्ट लेक्चर देखेंगे और इस लेक्चर के अंदर हम 20 Current Affairs MCQs को डिस्कस करेंगे। सो वेरी इंपॉर्टेंट MCQs ये रहेंगे आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। और जैसे मैं एक कमेंट देख रहा था कि जैन फेब के ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के Current Affairs, तो बेटा वो भी इसके अंदर आ रहे हैं, do not worry about this. अब जो आज के आप ये इस लेक्चर में Current Affairs के क्वेश्चंस हैं वो सारे जैन के हैं, so do not worry. Okay, so twenty MCQs हम इसके अंदर करेंगे। And before starting the MCQs guys, MCQ combo course अभी ले लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीन सौ रुपये का पड़ता है after using the discount code of UPSC EPFO। इसके अंदर आपको क्वेश्चंस के साथ साथ जो भी यूट्यूब के लेक्चर्स के पीडीएफ फाइल्स हैं वो भी मिल जाते हैं। आप अलग से सब्सक्रिप्शन लेना चाह सक-, चाहते हो पीडीएफ की तो वो भी ले सकते हो, but I will recommend this MCQ combo course. इसको लो। इसके अंदर apfc वाले बच्चों के लिए कुछ टेस्ट हमने इंश्योरेंस के भी एडअप किए हैं। ओके, पहले क्वेश्चन के ऊपर आ जाएंगे। When was global family day also known as world peace day observed across the globe? Global family day जिसको वर्ल्ड पीस डे भी बोला जाता है, कब सेलिब्रेट किया जाता है? सेकेंड जनवरी, फोर्थ जनवरी, फर्स्ट जनवरी या फिर थर्ड जनवरी। फैक्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है, तुक्केबाजी करने का कोई फायदा नहीं है इसमें। आंसर है ऑप्शन सी, पहली जनवरी को सेलिब्रेट किया गया था 2023 में। तो ग्लोबल फैमिली डे या world peace day basically highlight करता है हार्मनी और यूनिटी को प्रमोट करता है दुनिया के अंदर। 1997 में इसको यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने एक international decade for the culture of peace and non violence for the children शुरू किया था, ठीक है, और तभी से इस डे को भी सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, सो पहला दिन जो होता है साल का उसमें इसको सेलिब्रेट किया जाता है global family day and world peace day को। Next question, Birsa Munda international hockey stadium, और it is said कि ये इंडिया का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम होगा सीट्स के कैपेसिटी में, ट्वेंटी थाउजेंड सीट्स इसके अंदर रहेंगी। सो, कौन सी स्टेट के अंदर या यूटी के अंदर Birsa Munda international hockey stadium बना है? अगेन इंपॉर्टेंट हो जाता है uh, क्योंकि जनवरी के अंदर ही इसका इनॉग्रेशन हुआ था। So answer over here is option C, Odisha. Odisha के अंदर आपका Birsa Munda international hockey stadium बना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी स्टेट में इंडिया का पहला फेस्टिवल ऑफ इंक्लूजन, जिसका जो थीम था that was purple fest celebrating diversity, basically एक कल्चरल रिलीजियस पीस को बिल्डअप करने के लिए ये फेस्टिवल ऑफ इंक्लूजन जो है वो सेलिब्रेट किया गया था, और पहली कोई स्टेट थी जिसमें ये इस टाइप का इंक्लूसिव फेस्टिवल एक सेलिब्रेट किया गया, and this was Goa. Answer होगा सी।
सो 6 जनवरी 2023 को इसका इनॉग्रेशन हुआ था, इंडिया का फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है और गोवा पानाजी के अंदर इसको सेलिब्रेट किया गया था 6 to 8 January and, uh, inclusive world को बेसिकली हाईलाइट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडियन रेलवेज ने बोला कि इंडिया का पहला हाइड्रोजन पावर्ड ट्रेन्स जो नैरो गॉज लाइंस के ऊपर रन करेंगे वो कब तक बेसिकली, uh, इंट्रोड्यूस हो जाएगा इंडिया में? So the right answer over here is option B, दिसंबर 2023 तक का टाइमलाइन जो है इंडियन रेलवेज ने अनाउंस किया है। इंडिया की पहली हाइड्रोजन पावर्ड ट्रेन जो नैरो गॉज हेरिटेज लाइंस पर रन करेंगी। Fifth question, which of the following countries have recently joined UN Security Council for 2 years along with Japan and Malta? So Japan और माल्टा के साथ मिलकर के, अ, यूएनएससी को और किस कंट्री ने ज्वाइन किया है? सो, यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि दिसंबर 2022, 31 दिसंबर 2022 तक इंडिया यूएनएससी में था, उसके बाद यूएनएससी से इंडिया का टर्म खत्म हो गया। आंसर यहाँ पर है आपका ऑप्शन डी। सो ये पाँचों कंट्रीज आई हैं जिसके अंदर जापान, माल्टा, इक्वेडर, स्विट्जरलैंड और मोजाम्बिक आ जाते हैं। ठीक है जी। सो यूएनएससी में इक्वेडर आ गया, याद रखेंगे इन देशों के नाम, Japan, Malta, Mozambique and Switzerland. 2 साल का इनका टर्म रहेगा एंड इंडिया को बेसिकली इन्होंने रिप्लेस किया है, India, Ireland, Kenya, Mexico, Norway. बाकी के याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इंडिया याद रख लेना, जिसका टर्म 31 दिसंबर 2022 को खत्म हो गया। और मोजाम्बिक और स्विट्जरलैंड की अगर हम बात करें तो पहली बार ये यूएनएससी के मेंबर बने हैं दोनों, मोजाम्बिक और स्विट्जरलैंड, ये भी आप याद रखिएगा। सिक्स्थ क्वेश्चन, जनवरी 2023 में कौन सी स्टेट पहली स्टेट बनी है to go fully digital in its banking services? Complete digitization हो गई है बैंकिंग सर्विसेज में, कौन सी स्टेट में? Correct answer is option D, Kerala. Next एक रिपोर्ट आती है निक्केई एशिया रिपोर्ट, जनवरी 2023 में इन्होंने, अ, इस रिपोर्ट में हाईलाइट किया गया कि इंडिया का जो ऑटो मार्केट है वो थर्ड लार्जेस्ट बन गया है और हमने किसको रिप्लेस किया है थर्ड रैंक पे आने के लिए, रशिया, जर्मनी, जापान या ऑस्ट्रेलिया। तो हमने जापान को रिप्लेस किया है, थर्ड नंबर पे आ गए हैं अब हम। ओके, सो इंडिया ने जापान को रिप्लेस कर दिया है 2022 के अंदर। चाइना नंबर 1 पे है और यूएस नंबर 2 पे है। ठीक है, जापान था नंबर 3 पे 2021 में, अब उसकी जगह इंडिया आ गया है। सेवंथ क्वेश्चन, प्रवासी भारतीय दिवस जिसको आप नॉन रेजिडेंट इंडियन डे भी बोलते हो, ये किस दिन सेलिब्रेट किया गया पूरे इंडिया में? 9, 6, 8 या 5 जनवरी। सो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा that is option A, ninth January 2023 को आपका प्रवासी भारतीय दिवस या नॉन रेजिडेंट इंडियन डे जिसको हम बोलते हैं वो सेलिब्रेट किया गया था।
सो प्रवासी भारतीय दिवस बेसिकली क्या हाईलाइट करता है, जो भी बाहर रहने वाले इंडियन कम्युनिटी है, ओवरसीज इंडियन कम्युनिटी जिसको हम बोलते हैं, तो उनके कंट्रीब्यूशन को हाईलाइट करता है इंडियन डेवलपमेंट के अंदर जो उनका कंट्रीब्यूशन है। पहली बार प्रवासी भारतीय दिवस 2003 में सेलिब्रेट किया गया था। नाइन्थ जनवरी को ही क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि इस दिन महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से वापस आ गए थे इंडिया 1915 में। और जो ये सेवनटीन्थ आपका कन्वेंशन था, ये इसका जो थीम था that was diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal, ये इसका थीम था। तो इसका थीम भी याद रखना है, वो क्वेश्चन के अंदर डायरेक्टली थीम भी पूछ सकता है। एट्थ क्वेश्चन, ये जो आपका प्रवासी भारतीय दिवस हुआ, इसका जो पूरे का पूरा इस बार का कन्वेंशन था वो मध्य प्रदेश में हुआ था, तो ये वाला फैक्ट भी याद रखना है। तो इस कन्वेंशन के टाइम पर इंडिया ने एक कंट्री के साथ एग्रीमेंट साइन किया था उस कंट्री के डिप्लोमेट्स को ट्रेन करने के लिए कि भाई हम जो भी डिप्लोमेट्स हैं उनकी ट्रेनिंग वगैरह दिलाएंगे। तो कौन सी कंट्री है? सोमालिया, कीनिया, पनामा या जर्मनी? यहाँ पर आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, पनामा। पनामा के साथ हमने ये एग्रीमेंट साइन किया। Ninth question, new India literacy programme पाँच साल का प्रोग्राम है, 2022-23 से 2026-27 तक चलेगा। इसके लिए कितना पैसा एलोकेट हुआ है पाँच साल के लिए? ठीक है, आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी 1037.90 करोड़ रुपीस। ठीक है, 1037.90 करोड़ रुपीस पाँच साल के पीरियड की ये स्कीम है। और foundation literacy and numeracy component है इस स्कीम का, जिसके अंदर पाँच करोड़ लर्नर्स के तक पहुंचने का प्रोग्राम है। और इस स्कीम के अंदर भारत सरकार का जो कंट्रीब्यूशन रहेगा वो 700 करोड़ रहेगा और बाकी का बचा हुआ 337.90 करोड़ जो है वो स्टेट्स कंट्रीब्यूट करेंगी। Tenth question, world Hindi day या विश्व हिंदी दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है पूरी दुनिया में? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और अच्छे से इस डे को याद रख के जाइएगा, पूछे जाने के काफ़ी हाई चांसेस हैं। आंसर है ऑप्शन ए, 10 जनवरी 2023 को सेलिब्रेट किया गया था। हिंदी दिवस की अगर हम बात करें तो पूरी दुनिया में इसको सेलिब्रेट किया जाता है हिंदी लैंग्वेज के लिंग्विस्टिक और कल्चरल हेरिटेज को एनकरेज करने के लिए। 10 जनवरी को ही क्यों? क्योंकि 1949 में ना यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में पहली बार हिंदी बोली गई थी 10 जनवरी को, तो इसीलिए इसकी इस डेट की इंपॉर्टेंस को याद रखते हुए वर्ल्ड हिंदी दिवस 10 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। पहला वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस जो हुआ था वो 10 से 12 जनवरी 1975 नागपुर के अंदर हुआ था। फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस की बात कर रहा हूँ। और पहली बार वर्ल्ड हिंदी डे सेलिब्रेट किया गया था 10 जनवरी 2006 को। तो ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, कहीं कंफ्यूज हो जाओ। वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस हुआ था पहली बार 1975 के अंदर। 10 जनवरी की डेट की दो रेलिवेंस है ना, एक तो 1949 में यूएन में पहली बार हिंदी बोली गई थी और दूसरी रेलिवेंस क्या है, वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस हुई थी, वो भी 10 से 12 जनवरी हुई थी नागपुर में, महाराष्ट्र में। पहला हिंदी दिवस हमने सेलिब्रेट किया था 10 जनवरी 2006 को। इस बार आपका ट्वेल्थ वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस भी ऑर्गेनाइज हुआ था और ट्वेल्थ हिंदी कॉन्फ्रेंस जो ये हिंदी कॉन्फ्रेंस हुआ था ये फिजी के अंदर हुआ था, ये भी याद रखना है, 15 से 17 फरवरी में। ओके, ये सरकार भारत सरकार ही करती है दूसरी कंट्री के साथ कोलैबोरेशन करके।
और इस बार का जो वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस का जो थीम था वो था Hindi traditional knowledge to artificial intelligence. Okay, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपने ध्यान में रखने हैं। बारहवां वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस कहाँ पर हुआ था? फिजी में। और इस वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस का जो थीम था that was Hindi traditional knowledge to artificial intelligence. Okay, <clears throat> eleventh question, as per the latest global economic prospects report जो वर्ल्ड बैंक ने रिलीज की है, इंडियन इकोनॉमी की ग्रोथ या जीडीपी ग्रोथ उन्होंने क्या फोरकास्ट किया है तेईस चौबीस के लिए? So the answer over here is option B, 6.6%. 6.6% will be the right answer. Tenth question, अभी आपको पता है कि इंडिया में एक ऑस्कर अवार्ड एक मूवी ने जीता फॉर अ सॉन्ग नाटू नाटू, या बेसिकली वो नाचो नाचो हिंदी के अंदर उसका वर्जन है, तो नाटू नाटू को ये बेसिकली अवार्ड मिला था। Okay, best original song motion picture, और ये मिला था आपके ऑस्कर्स में, जो एटीथ एनुअल गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स जिनको हम बोलते हैं, ऑस्कर अवार्ड्स जिनको हम बोलते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको स्टार मार्क कर लेना, काफ़ी हाई चांसेस हैं। तो कौन थे कंपोजर इसके? इसके कंपोजर थे आपके एम एम कीरवानी एंड चंद्र बोस। तो आंसर यहाँ पर डी होगा, एटीएथ ग्लोब अवार्ड्स या Oscars. Next question, M V Ganga Vilas, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये एक रिवर क्रूज जो है इनॉग्रेट किया था, कौन सी सिटी के अंदर? ये दुनिया का सबसे बड़ा रिवर क्रूज है और this was in Varanasi, Uttar Pradesh. Answer A होगा। ठीक है, सो वर्ल्ड का सबसे बड़ा क्रूज है, 51 डेज का ये लग्जरी क्रूज होगा, अराउंड 27 रिवर सिस्टम्स को कवर करेगा, 3200 किलोमीटर्स की जर्नी होगी, वाराणसी, उत्तर प्रदेश, डिब्रूगढ़ और ये बांग्लादेश से होकर के भी निकलेगा, तो एक तरीके से इंटरनेशनल एलिमेंट भी इसके अंदर आ जाएगा। और inland waterways authority of India का सपोर्ट इस पर्टिकुलर क्रूज को रहेगा। Okay, fifteenth question, union minister for health and family welfare जो है आपके मनसुख मांडविया करंटली, उन्होंने कहा कि हम लिम्फेटिक फिलियारिसिस या जिसको एलिफेंटाइसिस भी बोलते हैं, ये हम एलिमिनेट कर देंगे इंडिया में से कौन से साल तक, 2028, 2027, 25 या 24। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होना है ऑप्शन बी 2027 जो है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट, नेम द पर्सनालिटी जिनको सेवेंटी फर्स्ट मिस यूनिवर्स टाइटल मिला, अगेन इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड अफेयर्स से रिलेटेड। आंसर होगा यहाँ पर आपका option D R Bonnie Gabriel, ये यूएसए से बिलोंग करती हैं। Next question, name the country that has recently launched world का पहला agriculture focus satellite called AgriSat. World का पहला एग्रीकल्चर फोकस्ड सैटेलाइट, तो यहाँ पर आंसर है option A South Africa. Next, India का फोर्थ लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर जो रिसेंटली अभी अनाउंस हुआ था कि फोर्थ लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर बना है, and that is option B Russia.
Next question, European Union ने अभी ना एक मेनलैंड ऑर्बिटल लॉन्च कॉम्प्लेक्स, एक नया लॉन्च कॉम्प्लेक्स क्रिएट किया है जहां से यूरोपियन यूनियन की जो कंट्रीज हैं वो अपने वेरियस एरियाज को लॉन्च कर सकेंगे, स्पेस पोर्ट एसवेंज। तो ये कौन सी कंट्री के अंदर है? That will be option B, Sweden. ये देखो बिल्कुल सीधे सीधे क्वेश्चन है, इनके अंदर मैं बहुत ज़्यादा आपको डिटेल इसीलिए नहीं करा रहा हूँ क्योंकि करने की जरूरत नहीं है, आएंगे तो सीधे आएंगे। And last question of this lecture, Revolutionaries the other story of how India won its freedom, ये बुक रिलीज की थी union minister of home affairs Amit Shah ने। तो इस बुक के ऑथर कौन है? अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एक तो जिसने रिलीज किया वो भी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है और अमित शाह तो आप जानती हैं होम मिनिस्टर हैं। सो आंसर है यहाँ पर आपका Sanjeev Sanyal. Okay, answer is D. So these were the important 20 questions guys. I hope you guys enjoyed it. मिलेंगे अब नेक्स्ट क्लास में। Keep studying hard, keep your confidence high. Take care.